बुलुस्री प्राणनाथ प्यारे की, बुलुस्री सत्गुरु महाराज की अब जाग देखो सुख जागनी, ए सुख सुहागिन जोग तीन लीला चौथी घर की, इन चारों को यामे भोग कैहा न जाए सुख जागनी, सत ठोर के सनेह प्रणाधर सुन्दर साथ जी, अक्षराती धामधनी स्री राज जी, स्री इंद्रावती जी के हृदे धाम में विराजमान होकर, कलस ग्रंत के इस प्रकरण के माध्यम से, जो की जागनी का प्रकरण है, हम सब सुन्दर साथ को प्रबधित कर रहे हैं, और कह रहे हैं, कहया न जाए सुख जागनी, पहली जो पाई, जिसमें कह रहे हैं कि अब जाग देखो सुख जागनी, जागनी के ब्रम्हान में, जागरी तो होकर के, जागनी के सुख को देखना है और जागनी के ब्रह्माण में सुख लेना है और इस चोपाई में कहते हैं कि कया न जाए सुख जागनी जागनी ब्रह्माण में जागरित होने के बाद इतना सुख है कि इसके बारे में शब्दों में वर्डन करना संभो नहीं है लेकिन शर्त ये रग दी कि जागरित होने के बाद ब्रह्माण जागनी का चल रहा है अब प्रश्ण ये होता है कि हम सुख किसको समझे और हम सुख समझ किसको रहे सबसे पहले एक सुख है जिसको हम शरीर अथवा इंद्रियों का सुख समझते है और उसको अध्यात्म के भासा में कहीं पर भी सुख या आनन्द नहीं कहा है हर जगह पे च्छनिक सुख सब्द का प्रयोग वा है अर्था ऐसा सुख है जो च्छन भर के लिए मिलने वाला है तो क्या हम उसको सुख समझ रहे और अगर उसको सुख समझ रहे तो वो जागनी नहीं है लेकिन इसके बाद भी उस च्छनिक सुख से उपर उठने के बाद भी कि ऐसी परिस्थति से बाहर आने के बाद भी अब दो अलग-अलग तरह के सुख होते हैं कि संचार के सुख को हमने तिलांजली देदी कि फूद्रियों के सुख जिनको हम शब्द, स्पर्श, रूपरस और गंद कहते हैं इन सभी सुख को हमने त्याग किया और उस सुख को त्याग करने के बाद अब हम सोचते हैं कि चलो अध्यात्म में आनंद है अध्यात्म में सुख है यह सचाई हमारे समझ में आ गई लेकिन अब अध्यात्म में भी हम दो तर का आनंद ले रहे हैं हो सकता है कि आज की चर्चा या आज की जो भी बात है बहुत सारे सुन्दर साथ को बुरा लग सकता है कस्ट पहुंच सकता है लेकिन सच्चा यह है कि हमने सोचा कि अध्यात्म में सुख है इसलिए हम अध्यात्म के साथ जुड़ गए वाणी के आतम ग्रहन किया और हम इस जागनी की राह पर चल पड़े लेकिन हमने क्या किया क्योंकि जीव का तो ससकार है जीव का सोभाव है चित की वृत्तियों में जन्म जन्मांतर के ससकार भरे पड़े हैं तो वो क्या सोचता है कि जो सुख हम भोग रहे थे अब तक चाहे पिछले अनेकों जन्मों में लाखों जन्मों में हो चाहे इस जन्म में ज्यान ग्रहन करने से पहले तो वो सुख वो आनंद जल्ली से छूटता नहीं है तो अब हमने क्या किया जिस जिस सुख को हम संसारीक सुख कह करके छोड़ आये थे थोड़े दिन के लिए अथवा थोड़े स आज राज्जी से जुड़ने के बाद भी वाणी से जुड़ने के बाद भी हम वही सुख पाना चाहते हैं और दूसरे रूप में पाना चाहते हैं जैसे उदारण के लिए राज्जी की पहचान होने से पहले हम अगर संसारीक फिल्मों में क्लब में जाकर के नाचते होंगे राजी का जियान पाने के बाद में वाणी समझने के बाद में अब हमने भजन में नाचना शुरू किया राजी की पहचान होने से पहले हम दुन्या भर के कर्मकांड करते होंगे आज उस विक्ति से पूछिए जिसके पास तार्तम जियान नहीं है वो जाकर के गंदे गंदे जो नाले हैं आज के जिसको मुक्ति दाईनी समझा जाता है ऐसे नालों में जाकर के डुग के लगाता है पत्रों के आगे सीर पटकता है पेडों के आगे सीर पटकता है ऐसे विक्ति से जाकर के पूछेंगे और ऐसे विक्ति को जाकर कि आप अगर तारतम ग्यान और निजानन्द दर्शन का सिध्धान्द बताएंगे तो वो इसकी कीमत को समझेगा लेकिन हमने क्या किया जो कर्मकांड हम तारतम ग्यान ग्रहन करने से पहले दुनिया के देवी देवताओं के नाम पर कर रहे थे आज वही कर्मकांड हम राजी के नाम पर कर रहे हैं कर रहे हैं क्यों क्योंकि जीव के चित में जो जन्म जन्मांतर के ससकार भरे हुए हैं वो जल्ली से छूटते नहीं हैं और उन्हीं ससकार को अध्यात्म के भास्ता में विकारों के संज़दे विकार और क्या है चितमे जो जन्म जन्मांतर की वासनाएं भरी पड़ी है वही विकार है अब हमने किया कि दुनिया के जो कर्मकान थे उनको राज्जी का नाम दिया दुनिया के जो भावतिक सुख है उनको हमने क्या किया राज्जी का नाम दे करके और धर्म का चोला पहना करके उसी को हमने अपने दैने की जीवन में सामिल किया, अब हमें उसी में आनन्दा रहा है, तो ये दूसरा सुख होगा, पहला सुख तो था जो केवल इंद्रियों में हम डूबे हुए थे और सिर्फ और सिर्फ इंद्रियों के विस्जयों का ही हम भोग करते आ रहे थे, वो है निक्रिष्ट बात, लेकिन इस से हम थोड़ा उपर उठे तो हमने क्या किया, उन्ही सुखों को राजी का नाम दे करके, उन्ही सुखों को हमने अध्यात्म का अथवा धर्म का नाम दे करके भोगना सुरू किया, तो हम सोचते हैं कि अब हम अध्यात्म में बहुत उपर उ कि जी कहते हैं एक सुख सुपन के दूजे जागते जिओं होएं तिन लीला पहली एट-चौथी फरक एता इन दोइ सवपन का सुख और जागरित अउस्था का सुख दोनों में फरक क्या है तो कहते हैं कि जो पहले की तीनी लिलाएं हो चुकी है वो सुख भी स्वपन का है ब्रज में जो हमने आनंद लिया ग्यारा वर्स बावन दिन तक जहां पर सिर्फ प्रेम की और आनंद की लिला हुई लेकिन उसको भी क्या कह दिया राज्जी ने कि वो भी तीन लिला पहली ए चौथी दोनों में पहले की तीन लिला और ये चौथी जागनी की लिला में फर्क बता दिया कि एक तो सुख है स्वपन का और दूसरा सुख है जागरित आउस्था का दोनों में इतना फर्क है ब्रज के बाद जब रास में गए तो रास का जो सुख था वहाँ पर भी राज्जे के साथ में ब्रह्मिस्ष्टियों ने जो लीला की जिस सुख को पाने के लिए सुकदेव जी प्रयास करते रह गए शिव जी प्रयास करते रह गए नर्सईया उस सुख को पाना चाहते हैं लेकिन नहीं पा सकते प्रकास के वाणी कहती है नर्सईया दौडिया रस को वाणी करेरे पुकार रस जाय हुआ अंदर आड़े दरवाजे चार चार दरवाजे जो स्थुल सुक्ष्म कारण और महा कारण सरीर है वो उनके आड़े आय और रास के सुख को वो भी ग्रहण नहीं कर पाए हम ब्रह्म स्रिष्टियों ने उस रास में आनंद लिया वो भी प्रत्यक्ष अवस्था में ऐसा नहीं कि सुन करके आनंद लिया सुनने का आनंद लिया वैसा नहीं हमने स्वयम उस रास में लीला की लेकिन राजी ने कह द उसके बाद दियोचंद्र जी के तन से जो लीला हुई तो उस तन में जब लीला हो रही थी तो आड़े का लीला के माध्यम से ब्रज की लिला को भी हमने अनुभव किया रास की लिला का भी हमने अनुभव किया लेकिन राज जी इस प्रकरण में कह रहे हैं कि देवचंद्र जी के द्वारा जो लिला हो रहे थे वो भी पूरण रूप से जागनी की लिला नहीं थी क्यूं कि जब देवचंद्र जी के द्वारा जागनी की लीला चल रहे थी 313 आत्माय जागरित हुई कुछ समय के लिए और वापस पुनह माया में चली गई क्यूंकि उस तन से जब जागनी लीला हुई वाणी उस समय में अवतरित हुई नहीं थी एक बार थोड़ी देर के लिए जैसे मानली जी कोई बालक सो रहा है उसको माता उठाती है कि बेटा उठ जाए एक बार में जो बालक उठ जाए वो बालक ही नहीं है तो वो उठता है जाग जाता है थोड़ी देर के लिए और उसके बाद वापस नीद में सो जाता है वैसी अवस्था हम सब ब्रह्म सिष्टियों की हुई और देवचंदर जी ने जगाया तो सही आडी का लिलाओं से जगाया क्योंकि उस समय वाणी अवतर इतनी हुई थी इसलिए वापस माया में चले गए क्योंकि दुबारा जगजोरने वाला कोई नहीं था लेकिन ये जो चौथी लिला है जिसको जागनी की लिला कहा जा रहा है इसमें क्या है कि ब्रज की लिला का भी सुख हमें मिल रहा है मिल रहा है कि नहीं आप रास की वाणी पढ़ लीजिए, आप किरंतन की वाणी पढ़ लीजिए, प्रकास की वाणी पढ़ लीजिए, यहां बैठे बैठे हमें पहली बात ब्रज की लिला को याद करा रहे हैं, लेकिन सुख तो याद करने में नहीं है ना, सबसे ज्यादा आनंद किसमें है, मैं एक उदाहरण बार-बार दिया करता हूँ सुन्दर साथ को जिससे समझ में आ जाए अच्छी तरह से और जो नए सुन्दर साथ है वो इस उदाहरण से समझें जो पहले सुन चुके हैं उनको तो शायद समझ में आई ही चुका होगा पहले कि मालीजिये कोई मैच चल रहा है क प्रिकेट का या किसी भी प्रकार का खेल चल रहा है ग्राउंड में उसका लाइब प्रसारण किया जाता है किसी ने किसी स्पोर्ट चैनल के द्वारा या फिर रेडियो के माध्यम से कमेंटरी बताई जाते हैं कि खेल ऐसा ऐसा चल रहा है तो एक आनन्द है जो खेलने वाले को मिल रहा है एक आनन्ध है जो देखने वाले को मिल रहा है और एक आनन्ध है कमेंटरी सुनने वाले को मिल रहा है तीनों में आनन्ध है है कि नहीं अगर कमेंटरी में सुनने में आनन्ध नहीं होता तो आपने देखा होगा आज से 15-20 साल पहले जब टेलिविजन में क्रिके के आने के बाद TV के सामने होती थी तो आनन तो कमेंटरी सुने में भी है उसके बाद TV आ गया TV में देखने में भी आनन दा रहा है अथवा मान लिजे स्टेडियम में जा करके देखने में दोनों देखना एक समान है तो वहां देखने पर भी आनन दा रहा है और खेलने वाले क को भी आनंद आ रहा है आनंद तो सब को मिल रहा है लेकिन तीनों आनंद क्या एक जैसे हैं नहीं सबसे ज्यादा आनंद किसको है बताइए सबसे ज्यादा आनंद खेलने वाले को उसके बाद देखने वाले को आनंद आता है और फिर सुनने वाले को आनंद आता है अभी हमार कमेंटरी सुनने में ही आनाद ले रहे हैं हर साल और साल में एक बार नहीं साल में कम से कम मान लिजे ये सरदपुर्णी मा का कारेक्रम है ये एक बार आया सरसावा में वारसे कुथ्स होता है एक बार फिर वड़ोद्रा में वारसे कुथ्स होता है और फिर अपने अपने गाम में आस-पास जो छोटी- Cle ether eat ि रहती यह वहाँ पर चर्चा सुनते हैं फिर आज तो यूट्यूब चैनल है जयन पेट का उसमें भी रोज़ चर्चा सुनते हैं चर्चा सुनते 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 कि इत्ना समय बज़ा है कि सबके अलग-अलब हिसाब किताब है ना कोई 10 साल से सुन रहा है कोई 15 साल से कोई 20 साल से और सरकार श्री जब थे उस समय में एक भजन गाया करते थे सुन्दर साथ कहते थे इतनी वाणी चर्चा सुनकर दिलना दहलता है सारे बेशुद हो गये हैं ऐसा लगता है अब सब्सक्राइब सब्सक्रीं को ही 15 डिन रात बराथ जर्चा सुनने की बाद क्यूं कहीं पहले ये तो संज्याम जैसे अभी साइद दो या तीन दिन पहले की चर्चा में कोई सुन्दर्शाथ उदाहरन दे रहे थे कि जैसे एक सिसा है, सिसे की उपर कोई मैल की परत जमी हुई है अगर एक दिन साफ नहीं किया, दो दिन साफ नहीं किया, एक महिना साफ नहीं किया एक मेने के बाद अगर हम साफ करते हैं तो क्या होता है? मुश्किल आती है क्योंकि दाग काफी पढ़ चुक आता है खूब रगड़ना पढ़ता है लेकिन जब बात करते हैं दिन रात चर्चा सुनने की मानली जी हमने दिन में एक बार भी चर्चा सुनी तो वो जो चर्चा की तरंगे हैं और वो ज्यान का जो विचार है वो हमारे मस्तिष्क में चलता ही रहता है एक सुन्दर साथ हैं उन्होंने इस भाव को समझाने के लिए बहुत या अच्छा उदारण दिया था कि जैसे पंखा चल रहा है ठीक पंखा को बंद भी कर दिया जाए तो तुरंट तो नहीं रुखता ना पंखा बंद करते हैं तो जिस बल के साथ में जिस फोर्स के साथ में घूम रहा है उसको रुकने में कुछ समय तो लगता है वैसे ही दिन में कम से कम एक बार हम वानी पढ़ते हैं, तो उसका प्रभाव काफी समय तक हमारे हृदे में बना रहता है। लेकिन वो सुख कौन सा हुआ है कमेंटरी का सुख हुआ ना कमेंटरी का सुख इसलिए चर्चा इसलिए सुनाए जाती है ताकि सुन्दर साथ को परम्धाम का सुख याद आए क्योंकि जागनी किसको कहते हैं यही अपनी जागनी जो याद आवे निज सुख तो निज सुख को याद दिलाने के लिए परमधाम के सुख को आनन्द को याद दिलाने के लिए चरचा सुनाए जाती है अब सूचिए आप सब यहां से वापस जाएंगे आप सब की अलग-अलग समय पर ट्रेन होगी मालीजे आज साम की ट्रेन है आपकी साथ साढ़े साथ बजे की सुबह याद दिलाया जाता है कि सुनौर essaad जी आपको शाड़े साथ बजे की ट्रेन से जाना है एक बार याद दिला दिया गया फिर लगा कि चलो हो सकता है भुल गए होंगे दिन में भी याद दिला गया तो उस आप बोलते हैं कि हाने नि मुझे याद है है teen A Saam को साधे साध बज गया और आपको बता जाते है कि आप तो अभी तो आपकी train है अप धिरमा मुझे याद तो अगर स्रुफ याद दिलाना है कमेंटरी सुन करके तो सरकार एक द्रिष्टांद दिया करते थे कि एक बार किसी ने चीडियों को जो बोलती है ना चीडिया पक्षी उनको किसी ने सिखाया केते हैं कि सिकारी आएगा दाना डालेगा जाल बिचाएगा तुम फसना नहीं चीडियों को याद करा दिया रटा दिया गया चीडियों ने याद भी किया सिकारी आया वो उधर गा रहे है कि सिकारी आएगा दाना डालेगा जाल बिचाएगा फसना नहीं दैणना डाला जाल विछाय चीडिया उसमें फस गई सभी चीडियों को पकड करके जोले में भर करके वह ले करके जा रहा है और उस जोले के अंदर बेट वो कि चीडिया क्या बोल रही है शिकारि आएगा डाना डालेगा जाल विछाय तुम फस जाए नि dus तो दूसरा वाला सुख है पहले वाला सुख तो छेडिक था इंडरियों का था वो समाप्त हो गया उसके तरफ हमीं ध्यान ही नहीं देना उसको तो हमने पार कर लिया पहला इस्टेज जैसे तेसे पार किया लेकिन ये दूसरा सब कुछ होगा तो कमेंटरी का सुख है चर्चा सुनना लेकिन यह जो अब जाग देखो सुख जागनी कहा जा रहा है वो कमेंटरी के सुख तक सिमित नहीं है अब इससे थोड़ा सा उपर उठ करके अब देखने का सुख कि एक जलक अगर हमें मिल जाए तो एक जलक मिलने के बाद में हमारे अंदर क्या होगी इच्छा कि जो जिस लिला को देख करके हमें इतना आनन्दा आ रहा है पहले तो सोचिए एक वाणी में चोपाई केती है ना वैसे वो चोपाई किसी और प्रसंग में लेकिन यहां समझने के लिए में उदारन दे रहा ह इंद्रा उती जी केतनी कि एता सुख तेरे विरह में तो कौन सुख हो से विहार विरह में जब इतना सुख है तो राजी के साथ विहार करने में लिला करने में कितना सुख होगा अब सोचे कि इस जागनी के ब्रह्मान में राजी को एक बार हृदे में बसाने पर वो सुख कि शुरूप के पहचान नहीं थी अब तो हमें पहचान हो चुके ना एक बार दुख भोगने के बाद जब सुख मिलता है सोचे कि भूखे व्यक्ति को सुखी रोटी दी जाती तो इतना स्वाध आ जाता है उसको अगर छपन भोग दिया जाए तो जो जीव इस संचार में छेणिक सुख पाने के लिए एक व्यक्तिमाली जो इस संचार में कोई लड़का है अथवा कोई लड़की है जो किसी से एक तरफा प्रेम करती है या करता है तो उसकी एक जलक पाने के लिए या ये समझने के लिए या ये जानने के लिए अथवा किस से एक बार बात करने के लिए तड़कती है या तड़कता है और अगर बात करने को मिल जाए तो उसको कितना सुख होगा और अगर जिससे वो एक तरफा प्यार करते हैं वो अगर ये बोले सामने से कि मैं तुम्हें तुमसे भी दसगुना प्रेम करता हूं और उस प्रेम को व प्रमाणित करके भी बताए तो कितना आनन्द होगा उसमें तो जो जीव क्योंकि जीव ही तो सब कुछ कर रहा है अभी आत्मा तो द्रस्टा है यहां पर जो जीव इस संचार में प्रेम का एक मुद्ध पाने के लिए तडप रहा था राजी ने इतनी कृपाकी की परमधाम क जीवों के उपर आकर के विराजमान हो गई अब वानी के माध्यम से उनको वो एक मुद्ध सुख हटा करके अब राजी ने उनको अनन्द के सुख के विशय में बताया वानी के माध्यम से बताया चर्चा के माध्यम से बताया और चितवनी के माध्यम से अब बता रहे हैं ये कह रहे हैं कि अगर तुम उस सुख में डूबोगे, अगर तुम उस सुख की एक जलक लोगे तो क्या होगा? एक बार जलक लेने पर अवस्था ऐसी बन जाएगी कि जब तक इस संचार में तुम जीवित हो, तब तक जीवित रहने का मतलब जब तक तन नहीं छूट जाता, तब तक तुम्हें उसका स्वाद उसकी लजज़त मिलती रहेगी. किसी को एक बार अगर परमधाम का दर्शन हो जाए, किसी जीवु को, तो क्या वो उसकी स्वाद को छोड़ेगा? आपको अगर ये बता दिया जाए, ये बताने की भी जुरुत नहीं, आपको अगर परमधाम का दर्शन, राजी का दर्शन एक बार हो जाए, तो मैं ये बता सकता हूँ, इसको तो गैरेंटी के साथ कह सकता हूँ, कि आप सभी सुन्दर साथ कहेंगे, कि आज से हम प्रति दिन वाणी पढ़ेंगे और प्रति दिन वो सब कुछ करेंगे जो राजी को पाने के लिए जरूरी है, लेकिन उस एक जलक को पाने के लिए राजी कह रहे हैं, कि अब जाग देखो, सुख जागनी, इस जागनी की ब्रह्मान में जागरित हो जाना है, और वो एक जलक पान को उड़ाना है, क्योंकि पहला सुख जो छेडिक था, उसको हमने छोड़ दिया, अब एक एक स्टेप करके हम संगशेप में समझते हैं, क्योंकि इस समय तो सायद ज्यादा नहीं है, छेडिक सुख को हमने छोड़ दिया, कमेंटरी का जो सुख था, वो भी अब उस से अग लेकिन अगर चैनल अलग है तो चैनल ही आपने नहीं बदला है, तो आप सुख नहीं ले सकते हैं, तो करना क्या है? अब करने की क्या करने की जज़रूरत है? बस चैनल बदलने की ज़रूरत हैं ना, स्वामी जी एक उधारण दिया करते हैं साइद साइब लेशाय का, कि उनको किसी ने पुछा कि रब को कैसे पाया जाए, परमात्मा को कैसे पाया जाए, वो समय में कुछ लसन या कोई पौधा बो रहे थे, तो किते हैं कि जैसे इस पौधे को लगाने के लिए इधर से उखा की तरफ और हमारी मन के वृत्यों का अब किस तरफ लगाना है राज्य की तरफ लगाना यही तो इना चैनल बदलना कि एक है संसारी के विशयों के सुख का चैनल और एक है परंधाम के सुख का अब रिमोट हमारे हाथ में है तो अब हमें सिर्फ चैनल बदलना है हमें अपनी द्रिष्टी को सिर्फ राज्य के तरफ लगाना है क्योंकि माया और कुछ नहीं है माया क्या है? माया कुछ है? माया का मतलब सौपन है न? जब राज्जी ने राज्जी प्रत्यक्स रुप से ब्रज में साथ में थे रास में साथ में थे उसको जब सौपन का सुख बताया तो इस संचार का जो छेनिक सुख है उसको वो तो प्रत्यक्स का सुख कभी नहीं हो सकता और सोचिए कि सपने में चाहे कितना भी सुख हो जागरिती के सुख से बढ़ा तो कभी नहीं हो सकता ना स्वपन मतलब जीरो और जागरित मतलब अनन्थ ठीक है जीरो से एक कितना बढ़ा होता है जीरो से एक कितना बढ़ा होता है अनन्थ गुणा बढ़ा हो सकता है ना सोचे जब जिरो से एक अनंद गुणा बड़ा हो सकता है तो माया जिरो है और जागनी का जो सुख है वो अनंद है अब सोचे अनंद को अनंद से गुणा कर दीजिए अनंद ही आने वाला है तो ये जो सुख है वो तीसरा वाला सुख है इस संसार में परमधाम का जो सुख ल यह तीसरा वाला सुख है और जो चौथा वाला सुख वो तो फिर परमधम में जाकर की हो सकता है लेकिन उसके लिए क्या है इसी प्रकरण में कहते हैं पौड़े भेले जागसी भेले खेले देख्या सबों एक बाता करसी जुदी जुदी विद्विद की विशेग तो प्रसं युक्ति मतलब उपाय पुर्वक्त जगारना चाहती हूं और जगाती हूं जिससे कि आपके जीव के चित के सारे विकार समाप्त हो जाए क्योंकि जैसे विकार समाप्त हो गए विकार समाप्त होने के बाद अब यही तो परदा है ना एक क्योंकि परात्म के हृदय में जो आधिम से जो आत्मा को घेर रखा है वाणी केती है जीवे आतम अंधीकरी मिल अंतसकरण अंधेर गिर्दवाए अंधीम्रिया तीन लई आतम को घेर तो ये जैसे ही विकार समाथ हो गया जैसे ही आइना साफ हो गया अब सामने प्रत्यक्ष दीख रहा है सोरूप और एक बार सुरूप की एक जलक दिखने के बाद अब जीव उसको बारम बार देखना चाएगा लगातार देखना चाएगा उसके बाद तो अब काम बन गया ये लख्ष है इस जागनी के ब्रह्मान में आतमा का जैसे मैंने आपको सवाल पूछा था कि माया क्या है माया कुछ नहीं है जहां राजी नहीं है जिस जगह पे राजी नहीं है वहाँ वहाँ पर माया है वाणी केतना अर्श लोया दुनिया दो पाईएना एक ठोर एक साइंस जब पढ़ते ना तो विद्यार्थियों को एक सवाल पुछा जाता है कि वाट इस डार्कनेस अंधकार क्या है अंधकार का कोई स्रोत होता है जैसे प्रकास का स्रोत लाइट लगा हुआ है दीपक है सूरज है अंधकार का कोई स्रोत है कोई श्रोत होता है अंधकार का नहीं होता ना प्रकास की अनुपस्थिती को अंधकार कहते हैं वैसे ही जब-जब हमारे रिदय में राज्जी है तब-तब माया नहीं हो सकती है जैसे सूरज की द्रिष्टी में रात्री नहीं हो सकती है वाणी केते हैं असत असत पटन तरो जैसे दिन और रात सत सूरज जब देखे ही तब प्रगट भयो प्रभाद अब एक बार राज्जी का स्वरूप रिदय में आकर विराज्मान हो जाए तो केते हैं माया गई पोता सभी ब्रह्म्न स्विष्टियों की जागरिती हो गई तो फिर एक साथ परम्धाम में भी हम जागरित हो जाएंगी लेकिन इसके लिए हमें उन सभी सुखों को छोड़ते हुपे एक-एक स्टेप करके आगी आना पड़ेगा संचारी की विश्वयों के सुख को हमने पर अथवा राज्जी के नाम पर हम दुबारा उस सुख को भोगने ना जाएं केवल नाचने कुदने को अथवा भंडारे करने को हम अध्यात्म का या राज्जी का सुख ना समझें यह दूसरे दर्जे का सुख है जो पहले वाले से थोड़ा ही स्रिष्ट है तो हमें उस से भी उपर आना होगा उसके बाद वानी चर्चा में सुख है लेकिन सर्फ उसी को सब कुछ ना समझें वो सब कुछ इस तरह से है कि उसको सुन करके समझ करके हम चितवनी में डूबें लेकिन अगर हम केवल सनने को ही सब कुछ समझते हैं तो फिर हमारी हवस्था उस या जैसे ही हो जाएगी जो कह रहे थी किसी कारी आएगा डाना डालेगा जैसे गुड कहने से अथवा सक्कर सक्कर कहने से मूँ मिठा नहीं हो जाता वैसे ही किवल जागनी जागनी कहने से परमधाम परमधाम कहने से राजस्यमाजी कहने से अथवा तार्तम का महर सागर का व देद हमें बसाना पड़ेगा तभी हमारी आत्म जागरिती संभव होगी और उसके बाद ही हमारी परातम की जागनी संभव होगी इनी शब्दों के साथ मैं अपने वाणी को विराम देता हूँ समय पुरा हो चुका है जो पैदो रहे है अब जगाऊं जुगत सौं उडाऊं सब विकार रंगे रास रमाय के सुफल करूं अवतार सुफल करूं अवतार बोल स्री प्राणनाथ अवतार बोल स्री प्राणनाथ